आज हम आपको रिमिक्स OS का ओनिस्ट ऑपिनियन देंगे ठीक है तो बेसिकली कुछ घंडा यूज करने के बाद जो कुछ प्रॉब्लम्स आए कुछ जो प्रॉब्लम्स आए उसके बारे हैं आज हम आपको बताएंगे तो सिंपल सी बात है हम इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं फो आफिक्याता खाला है मतलब और नहीं होता खुलता नहीं था तो पॹ्यूं Kali हम इसको रिकॉर्ड नहीं कर पाहिए तो इसके लिए प्रॉब्लम्स आपकोun nao, पूरанич और यदो अभी आंदेफेंगे बाद स्वावी सम आपको कहाने आपको फोन के बादियरा तो प्रहें क कि देख सकते हैं यह मार्स मेलो पर अभी भी चल रहा है तो कहने का अतलब कि अभी भी यह मार्स मेलो पर चल रहा है यह भी इसका एक ड्रॉबेक है और सब बांके चीज़ सब सही दिखादा है मैनिफेक्ट्रिंग देख सकते हैं मौडल नवर इंस्पिराउन का दिये हुआ है रिमिक्स बर्जन एंड्रोइड बर्जन और सिक्यूर्टी अपडेट 2016 का बहुत पुराना हो चुगा इसलिए 2019 में इसको इंस्टॉल करना बेब कुफी होगा और यह लेटेस्ट जो उनके व estimate utilize असे अफ्त्र और जॉप्रकशन काम करता है इसका इन बीच तो इसको इसको अप्डेट किया करने इसको फिर से इसको जो है सो 2019 के जो एकदम लेटिस्ट पाई के बेस्ट पे बनाया जाए तब जो है सो पक्का जो है तो यह धमाल मचा देगा इतना तो कह सकते हैं लेकिन अभी मेरा honest opinion यही रहेगा आप लोग के लिए कि इसको डाउनलोड ना करें तो ज्यादा बेतर रहेग यह डेली यूज के लिए काफी नहीं है मतलब इसको डेली यूजर नहीं किया सकता है से messenger एक Facebook सब काम करता है जो भी से पहले से दी हो सब काम करता है जो है सो एक दम first class है बस थोड़ा से पुराना हो जाने के वज़े से बहुत सारे apps जो हैसे इसमें नहीं काम करते हैं तो औ यहां पर launcher है यह चोटा सा launcher है कुछ apps है इसमें कुछ है पहले से install यह जो बैक बटन है और यह home button है और recent इसमें recent basically यहीं पर आ जाता है यह जो सारा है यहां पर taskbar पर दिख जाएगा कि कौन सा app जो है सो run कर रहा है जैसे setting run किये तो यह देखिए यहां पर setting आ गया यहां से आप close भी कर सकते हैं आपको उसके बाद हाँ प्ले स्टोर काम करता है देख सकते हैं प्ले स्टोर एक दम first class काम क जाने के बाद जैसे ही आप उपर में जाएगा तो यहां पर basically मतलब बटन आ जागा जिससे कि आप इसको क्रॉस कर सकते हैं इसमें gaming का भी दिये हुआ है Controls Gaming Toolkit जिससे कि आप जो है सो यह राइट साइड में आ और नहीं हुआ मैं एक खाल से पता नहीं क्यों नहीं on हो रहा है लेकिन on होता है वह तो उससे भी आप control कर सकते हैं basically game भी खेल सकते हैं इसमें उसके आप फाइल मैनेजर में सभी का partition so कर रहा है देख सकते हैं आप ओ ओ यह फस गया मेरे ख्याल से खुला तो देख सकते हैं इसमें शारा जो है तो पार्टीशन दिख रहा है Windows का फाइल सका और इमिक्स का अपना हरां कि Linux का Partition नहीं दिख रहा है हलां कि Linux बेस्दया सकुट दिखना चाहिए लिनिक्स का Patterson जैसे Ubuntu का हो गया चेन दिखना चाहिए था मैं उसको नहीं दिख रहा तो हम क्या क्र सकते हैं तो उर सब ठीक चलगा मृ फर्स क्लाश चल रहा है और कोई प्रोडम ने देखि गेमिंग वाला भी आगिया त्वा देर से आया लेकिन दुरूस्त आया तिसरा अगर बात करें परफॉर्मेंस की तो इसको क्लोज कर देते हैं फोकस परफॉर्मेंस की बात करें तो पहले हम आपको सेटिंग में जाके दिखा देते हैं इसका राम डेवलपर्स ओप्सन रॉनिंग सर्वीसेज तो देख सकते हैं यह फिलाल शेसो संतानवे बेरावे एमबी यूज कर रहा है और एप्स शेसो संतानवे हम यूज कर रहा है और टू टू पांटू जीवी फ्री है और अगर केस को लगा दिया जाए तो वन पांट नाइन जीवी फ्री है चुकि यह लैपटॉप रहा है यानि सिस्टम रहा है तो यह बहुत ही फास्ट काम करता है फ्लिवेंट काम करता है इस परफॉर्मेंस में कहें तो कोई लाग नहीं है इसको हम पेंड्राइब से बिसिकली रन कर रहा है तो बिसकली यह पेंड्राइब से रन हो रहा है लेकि किसी भी problem के बिना जो है सो रन कर रहा है मतलब कोई hang नहीं कोई lag नहीं यह यह जो है समको अच्छा लगा लेकिन जो पुराना होने के बहुत सारे apps नहीं काम करते हैं इसका में अगर बहुत सारा एप्स में से, अगर 80-90% एप्स काम करता है इसमें तो हम इसको recommend कर लेता है कि आप install कर सकते हैं लेकिन चुकि बहुत सारा एप्स इसमें नहीं run करता है तो इसलिए recommend करना बेब कुफी होगा इधर साइड में जो पैनलाई से basically notification खुलता है यहां पर settings है यहां पर अगर आप screenshot लेना चाहते है तो वह है और यह auto hide taskbar का option है और यह location है और यह notification का है ठीक है यह वाला जो है power का है और यह basically date and time का है और उसके बाद यह keyboard selection है और उसके बाद यह basically volume का है यह bluetooth का है और यह ram cleaner है ठीक है यह हो गया इसका UI left side में यह launcher है उसके बाद यह सब बटन हम बता चुके है अब बात के लिए कौन-कौन से आप इसमें pre-built है तो settings है game toolkit है chrome built है file manager और system update है system update जब इसको open करते हैं तो यह बोलता है इसको third party launcher से जब देख सकते है देखिए लिखा हुआ है we have detected the installed remix through third party installer तो third party installer से install करने का reason यह था कि इसका अपना installer काम नहीं कर रहा था अगर आप मेरा video देखे होंगे इसका installer का तो पता होगा आपको कि हम इसको कैसे install किये थे लेकिन अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं इसको कैसे install किया आता है वह इसे भी आप install नहीं करना चाहिए इसके बार इस वीडियो के बार क्योंकि हम बोलना है कि इसको install ना करें तो काने का मतलब यह detect कर लेता है कि हाँ इसको third party launcher से जो है एक मिनिट अब ठीक है तो और जो अपस है उसमें से है chrome switcher है basically desktop और उसमें से switch करके बताता है कौन सा आपको युच करना चाहिए और और messenger है Wifi setting है यही सब है छोड़ा मोटा और quick pick दिये हुआ है as a gallery तो यही सब है जो है और एक play activator है इससे आप basically play service को activate कर सकते हैं देख सकते हैं play service को activate कर सकते हैं तो play service को activate करने के बाद basically आप जो है इसमें play store install हो जाएगा देखिए play store आ चुका है तो उसके बाद reboot करना पड़ता है और उसके बाद install हो जाता है settings हुँ चलते है settings में कुछ आपको दिखा रहते हैं settings में remix OS options है इसमें आप देख सकते हैं क्या क्या है auto hide task bar always on screen user experience तो यहीं सब है और उसके बाद नीचे experimental features में कुछ features यह वाया इनिवल डिबग टर्मिनल कॉंसल उसके बाद की mapping की mapping फर दोस गेमर्क्स ऑप डिवाइस फोर रिमिक्स OS विजर्ट कीवर्ट के लिए खटा-खटा की बोर्ट से जो है मतलब उपर नीचे दाएं बाएं जो भी करना है कर सकते हैं और फोन में भी बहुत सारा में जो है अलग से डिवाइस आता है जो कर सकते हैं पर इसके लिए ट्राइक पैड इनेवल ट्रेक पैड करेगा देखिया अब यहम ट्रैकपट से यूज कर रहा है और आप मतलब मौस से कर रहा है तो मौस से आपको अंतर बुजार आपका मौस से एक वर उपर से नीचे करते हैं तो खटाक से जाता है और ट्रैक पैट से कदर में smoothly जाता है smoothly तो यह अंतर है उसके प्रेंस इंटर टू सेंड है उसके बाद यही सब है जो भी आप देख सकते है उसके बाद पीशे चलते है उसके वाइफाई जो जैसा होता है वैसा यह एथरनेट एक फोन में नहीं होता है लेकिन इसमें इसमें दिवा है Bluetooth है उसके आप मोड के अंदर में क्या है मोड के अंदर में सीरी एप्यान है इसके वाइट डिस्प्ले डिस्प्ले चलिए दिस्प्ले सेटिंग देख लेते हैं डे ड्रीम है ज़्यारा कुछ नहीं है डिस्प्ले सेटिंग में डॉर्वल एंड्रॉइड के तरह से पूसित mm आप संद्ध चक्सक्राइब एंड में चैनल शाल होगा और कली आप करें में लीपप एप सब्सक्राइब करता है आप कर निधे तोर सब इस तो आर्खिटेक्चर का जो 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 जाल होगा और उसी के वज़ा यह काम नहीं करता होगा बाकि सब ठीक है ठीक है इसके बाद memory है location है उसके बाद एक में इसमें एक और फीचर दीवाद इसका file manager दिखा रहते हैं कैसा है तो file manager में left side में सारा का सारा option है और कुछ नहीं है और कुछ नहीं है तो यह basically यह है जो है और प्ले अक्टिवेटर यह टर्मक्स है basically फोन में नहीं दिया होता है यह टर्मिनल है Android के लिए तो Android का टर्मिनल है और कुछ खास है नहीं तो हम recommend करेंगे कि यह वीडियो स्वरी आप स्टी अगर 2019 में या 2019 के बाद इस्टॉल करना चाहते हैं मतलब क्या ना में इसका remix OS और यह upgrade नहीं किया हुआ है मतलब भी चल रहा है यह Android 6.0.1 पे तो basically हम recommend करेंगे कि आप इसको install नहीं करें तो ज्यादा बहतर रहेगा वैसे वीडियो पसंद आप पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं आप शेके लिए उन्टर पर के लिए जया हिन जया वारत पीस